हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो इधर मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ रसगुल्ले की recipe. तो इधर ना दूध फट गया था तो मैं उसका छेना निकाल ली थी और ऐसा आपको ना छेना निकालने के बाद ऐसा आपको हाथों से अच्छे से स्मूथ करना है। तो इधर ना एक स्पून पहले तो मैं मैदा ले लेती हूँ और इनको हाथों से अच्छे से आपको हथेली का जो ऊपर का पार्ट होता है ना उससे आपको अच्छे सॉफ्ट करना है इसको। तो पहले तो मैं मिक्स कर लेती हूँ मैदे को और आपको इसके सहारे ना अच्छे से एकदम सॉफ्ट करना है। देख रहे हो आप जैसे मैं कर रही हूँ। तो, तो इधर थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको और अच्छे से स्मूथ हो जाए जिससे। तो ये देखिए होने लगा है। अभी और इसको कर देंगे थोड़ा सा स्मूथ। ये देखिए कल अब इनकी छोटी छोटी इसमें लोइयाँ बना लूँगी, मतलब गोले बना लूँगी रसगुल्ले। तो आपको जितना पसंद हो ना आप उतने बना सकते हो, बड़े जैसा भी आपको पसंद हो। तो मैं इतने बड़े बड़े बना लेती हूँ। तो ये देखिए, क्योंकि ये फूलेंगे तो और बड़े हो जाएंगे। तो ये थोड़ा सा छोटा लग रहा था, तो फिर मैं सोची एक और मतलब बड़ा बना लेती हूँ थोड़ा सा। तो ये देखिए ऐसे मैं इतने बड़े बना लूँगी। इसको मैं बिगाड़ के थोड़ा सा बड़ा कर लेती हूँ। तो सारे मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। तो ये देखिए और बन गए हैं। अब इधर ना चाशनी के लिए मैं इधर एक कप शक्कर ले लेती हूँ और इधर ना दो कप पानी डाल देंगे हम और इसको मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा मैं डाल दूंगी इधर केसर। केसर बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इधर इलायची पाउडर भी ले सकते हो। इसको अच्छे से उबाल आने देंगे। तो कोई एक दो तार नहीं चाहिए इसमें, क्योंकि इसकी जो चाशनी होती है ना पतली होती है। तो बस ढक देंगे जिससे ये जल्दी से उबाल आ जाए। उबाल आ जाए जल्दी से तो फिर उसमें हम जो छेने बनाए हुए थे, मतलब जो रस, रसगुल्ले बनाए हुए थे ना, वो डालेंगे। तो ये देखिए उबाल आ गया है। अब एक एक करके हम इधर ना रसगुल्ले डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे। तो देखिए आप ऐसे एक एक करके डाल दूंगी और इसको ढक के हम पकने देंगे। तो बीच बीच में आपको चेक करना है और इसको थोड़ा सा ऐसे चलाते जाएंगे। तो ढक देंगे वापस से। बहुत ही जल्दी से ये फूल जाते हैं। देखेंगे आप कितने डबल हो जाएंगे ये। ये देखिए कितने ज़्यादा बड़े हो गए हैं अब। अभी इनको और हम पकाएंगे थोड़ा सा। अभी और भी बड़े हो जाएंगे।
तो ये देखिए हो गए हैं, कितने ज़्यादा बड़े बन गए हैं। तो बस इधर ना गैस को अब हम बंद कर देंगे। अब इसको क्या करेंगे ना, ऐसे निकाल के डायरेक्ट हम बर्फ़ के पानी में डालेंगे। कितने अच्छे से फूल गए हैं, देख रहे हैं आप। गैस को बंद कर देती हूँ इधर। और इधर बर्फ़ वाला पानी ले ली हूँ, ठंडा पानी लूँगी। तो ये बर्फ़ ले लेते हैं और ठंडा पानी भी डाल देंगे। और इसमें हम रसगुल्ले डाल देंगे अपने। इससे क्या होगा ना कि जो गरम है ना वो ठंडे हो जाएँगे और जो रसगुल्ले हैं वो सॉफ्ट रहेंगे हमारे। तो ये देखिए सारे डाल देते हैं। तो एक एक करके डाल देंगे। और इनको ज़्यादा देर नहीं डालना है, बस दो से तीन मिनट के लिए ही डालेंगे। और इनका फिर पानी निचोड़ के ना आप, हम वापस चाशनी में डाल देंगे। चाशनी ठंडा कर लेंगे हल्का तो। ये देखिए कितने एकदम सॉफ्ट बने हैं, स्पॉन्जी एकदम। तो बस वापस हम ना चाशनी में डाल देंगे इनको। तो आपको ज़रूर पसंद आएगा ये रसगुल्ले, ज़रूर ट्राई करना। Okay friends, enjoy, bye, take care.